Hey hi everyone, this is Gaurav Tiwari and I welcome you all in this video series, जहां पे हम बात करने वाले हैं एक बहुत हॉट और बहुत ही डिमांड में होने वाले टॉपिक की, जिसका नाम है competitive programming. So what is competitive programming? देखिए भाई, Competitive Programming एक ऐसी चीज़ है जिसमें हम हमारी लॉजिकल रीजनिंग को, लॉजिक्स जो हमारे जो लॉजिक्स होते हैं जिनको हम डेवलप करते हैं, उनको इम्प्लीमेंट करते हैं यूजिंग सम प्रोग्रामिंग लैंग्वेज। कोई ना कोई टास्क, कोई ना कोई प्रॉब्लम हमारे साथ होती है, उस प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं हम हमारे लॉजिक्स को लगाते हैं। सबसे पहले हम लॉजिक लगा के उस कोड को क्रैक करते हैं, then उस कोड को हम एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के अंदर जो है इम्प्लीमेंट करके हमारा सोल्यूशन दे सकते हैं। वैसे तो कई सारे Competitive Programming के लिए प्लेटफॉर्म्स हैं, बट मेनली जो है हैकर अर्थ, ठीक है, Hacker Earth is there, then Hacker Earth के बाद है आपके let's say hacker rank है, ओके, और कोड शेफ है। तो बहुत सारे कॉम्पिटिटिव प्लेटफॉर्म्स हैं अगर हम कोडिंग करना चाहें, बट मेनली ये जो दो तीन प्लेटफॉर्म्स आपके सामने लिखे हुए हैं ये बच्चे ज़्यादा प्रेफर करते हैं। तो इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूँ हैकर अर्थ के बारे में। So let's begin with Hacker Earth. तो देखिए, ये मैंने हैकर अर्थ खोला हुआ है, ठीक है। यहाँ पे आपको नॉर्मली अपना साइन अप कर लेना है, साइन अप हो जाएगा, आप then log in करके और यहाँ पर आ जाएंगे। अब प्रोग्रामिंग को शुरू करने के लिए हमें यहाँ पर जाना है प्रैक्टिस में, और प्रैक्टिस में जाने के बाद हमारे पास कई सारे ऑप्शंस दिखाई देंगे। देखिए बहुत सारे ऑप्शंस हैं, start online programming, code monk, basic programming, data structures, algorithms, maths. तो यहाँ पर आप चाहें तो ऑनलाइन स्टार्ट ऑनलाइन प्रोग्रामिंग पे जाके पहले पाँच छः सात कोड्स होते हैं बेसिक, आप जो भी लैंग्वेज को प्रेफर करते हैं उसमें छः सात बेसिक बेसिक कोड्स होते हैं, बिल्कुल प्रिंट करना होती चीज़ें, उनको आप बना लीजिए, अच्छा रहेगा आपके लिए। अगर आपको बेसिक बेसिक चीज़ें क्लियर हैं तो डायरेक्ट आप आ सकते हैं बेसिक प्रोग्रामिंग में। तो यहाँ पर मैं बेसिक प्रोग्रामिंग के अंदर आ गया हूँ और यहाँ पे आपको जाना है ट्यूटोरियल्स के बाजू में आप देखेंगे प्रॉब्लम्स पे। जैसे ही आप प्रॉब्लम्स पे जाएंगे तो आप देखेंगे कि बहुत सारी प्रॉब्लम्स यहाँ पर दी हुई हैं आपके लिए। देखिए बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं और जैसे जैसे आप स्क्रॉल करेंगे टू थ्री फोर इस टाइप से बहुत सारी प्रॉब्लम्स आती जाएगी। अब सबसे पहले तो हमें सॉर्ट कर लेना हमारी प्रॉब्लम्स को। डिफ़िकल्टी, देखिए डिफ़िकल्टी हम सबसे पहले रखेंगे वेरी इजी, ठीक है, क्योंकि अभी हम स्टार्ट कर रहे हैं तो जो हमारी बेसिकली कैपेबिलिटी है रखेंगे अभी हम वो वेरी इजी वाली रखेंगे, ठीक है। और यहाँ पे देखिए मैंने मैंने आज आपके लिए दो कोड सेलेक्ट किए हैं। एक कोड्स तो मैं आपको बनवाने वाला हूँ और एक कोड्स आपके लिए होमवर्क में रहेगा जो बहुत ईजी होगा। मैं जो कोड्स बनाऊंगा it is not very easy, है ना, बट ओके फिर भी इतना ज़्यादा मुश्किल तो नहीं है। तो मैं यहाँ पे सॉल्व्ड में चले जाता हूँ क्योंकि मैंने दो प्रॉब्लम ऑलरेडी सॉल्व करके रखे हैं आज आपके लिए। एक है सीटिंग अरेंजमेंट, एक है पैलिंड्रोमिक स्ट्रिंग। तो पैलिंड्रोमिक स्ट्रिंग जो है ये प्रॉब्लम जो है आपका होमवर्क रहेगा। सीटिंग अरेंजमेंट जो है ये प्रॉब्लम मैं आपको आज सॉल्व कराऊंगा। दोनों की दोनों की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगी। So let's begin with the seating arrangement problem.
ओके, सो आप सबसे पहले तो कोई भी प्रॉब्लम हमारे सामने आती है उसमें बहुत सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी, बहुत सारी चीज़ें। एक तो आपको सबसे पहले तो उस प्रॉब्लम का डिस्क्रिप्शन मिलेगा, है ना। देखिए क्या लिखा हुआ है यहाँ पर, बहुत सारी चीज़ें लिखी हुई हैं। Akash and Vishal are quite quite fond of travelling. They mostly travel by railways. They were travelling in a train one day and they got interested in the seating arrangement of the compartment. तो इस टाइप से देखिए प्रॉब्लम का डिस्क्रिप्शन दिया होगा। सबसे पहले कोई भी प्रॉब्लम होगी उसका एक डिस्क्रिप्शन दिया होगा इस टाइप से कि प्रॉब्लम क्या है, ठीक है। इसके बाद एक इनपुट और आउटपुट लिखा होगा। इनपुट का क्या मतलब है? इनपुट का मतलब है जो आपको प्रोग्राम बनाना है उसमें इनपुट आपको किस तरीके से लेना है, तो उसकी जानकारी आपको यहाँ पे दी होगी। तो क्या जानकारी दी गई है? First line of input will consist something something लिखा हुआ है, वो अपन प्रॉब्लम समझने के बाद समझेंगे। Then output, output का मतलब है कि भाई किस तरीके से उनको आउटपुट चाहिए, ठीक है, कैसे वो आउटपुट चाहते हैं। एक सैंपल दिया भी होगा उन्होंने, देखिए सैंपल इनपुट सैंपल आउटपुट, कि भाई अगर वो ये इनपुट देते हैं टू एटीन फोर्टी तो आउटपुट इस टाइप से कुछ आना चाहिए। अब ये क्या है वो हम देखेंगे। और एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है यहाँ पर जो लिखा हुआ है constraints. So what are constraints? Constraints का मतलब होता है रिस्ट्रिक्शंस। रिस्ट्रिक्शंस मतलब जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है one less than equals to t less than equals to ten की पावर फाइव। इसका मतलब है जो टी की वैल्यू होगी इस प्रोग्राम के अंदर वो वन से लेके टेन की पावर फाइव, टेन की पावर फाइव मतलब वन लाख, तो एक से लेके एक लाख तक टी की वैल्यू हो सकती है। तो इसका काम क्या होता है? इसका काम ये होता है कि भाई जिस टाइप का भी हम डेटा टाइप डिक्लेयर करेंगे, जैसे ये टी नाम का वेरिएबल जब भी मैं बनाऊंगा तो मुझे इसको किस टाइप का डिक्लेयर करना है। जैसे लेट्स एक एग्जांपल के तौर पे, just for the sake of example, ये जो रेंज होती है बहुत ज़्यादा होती और अगर मैं इसको इंट डिक्लेयर कर देता, अब हम जानते हैं कि इंट की रेंज जो है, जैसे हम सी लैंग्वेज की बात करें नॉर्मली, तो सी लैंग्वेज में जो है इंट की रेंज जो है अगर जैसे दो बाइट का होता था तो हमने देखी थी minus three two four minus three two seven six eight से लेके three two seven six seven तक, है ना। चार बाइट में minus two one four seven four eight three six four four seven से लेके two one four seven four eight three six four seven तक। तो इस टाइप से हमने वैल्यूज देखी हैं। तो इसका काम होता है कि भाई हम किस टाइप का एन या किस टाइप का टी डिक्लेयर करें ताकि इस रेंज के अंदर ना मेरा डेटा टाइप आ जाए, क्योंकि सी लैंग्वेज के अंदर ज़्यादातर ये प्रॉब्लम होती है कि डेटा टाइप्स जो होते हैं उनकी रेंजेस होती हैं और उस जैसे उस रेंज के हम बाहर जाएंगे तो फिर वो जो डेटा टाइप है वो एक्सेप्टेबल नहीं होता है। इसके बारे में डिटेल में बात मैं आपसे प्रोग्राम बनाते टाइम करूंगा। अभी आप बस इतना समझ लीजिए कि कंस्ट्रेंट का मतलब होता है कि ये जो t की वैल्यू है यहाँ से लेके यहाँ तक वन से लेके टेन की पावर फाइव के बीच में कहीं होनी चाहिए, है ना। मतलब मुझे t को एक ऐसा टाइप का वेरिएबल डिक्लेयर करना पड़ेगा ताकि उसकी वैल्यू वन से वन लाख की रेंज को सपोर्ट कर पाए, है ना। ऐसा कोई डेटा टाइप नहीं होना चाहिए जो इस रेंज को सपोर्ट ही नहीं कर पाए, है ना। जैसे अगर किसी की रेंज है लेट से लेट से एग्जाम्पल के तौर पे माइनस वन ट्वेंटी एट से वन ट्वेंटी सेवन, या फिर लेट से बहुत कम रेंज है लेकिन टी की वैल्यू ज़्यादा है, तो हम फिर उस उस टाइप उस समय पे इस टी को उन वेरी उन डेटा टाइप्स के बेसिस पर डिक्लेयर नहीं कर सकते। मुझे इस टी को उस टाइप का डिक्लेयर करना पड़ेगा जिस टाइप जो टाइप वन से लेके वन लाख की रेंज को सपोर्ट कर पाए, ठीक है। सिमिलरली एन की वैल्यू वन से लेके वन जीरो एट तक है, तो इसको हम इस तरीके से कुछ डिक्लेयर कर सकते हैं कि भाई वन से लेके वन जीरो एट की रेंज को सपोर्ट कर पाए, ठीक है। नाउ अब मैं आता हूँ प्रॉब्लम पे और then मैं समझाऊंगा आपको what is a test case, ठीक है। टेस्ट केस बहुत प्रॉब्लम होती है बच्चों को समझने में कि भाई ये टेस्ट केस क्या होता है, ठीक है। तो टेस्ट केस समझेंगे अपन, पहले प्रॉब्लम समझते हैं, ठीक है। इस वीडियो में मैं आपको सिर्फ प्रॉब्लम समझाऊंगा कि प्रॉब्लम क्या है, then next video के अंदर उसके सोल्यूशन पे आपके सामने आऊंगा। सबसे पहले आप प्रॉब्लम समझना सीखिए कि प्रॉब्लम समझी कैसे जाती है, ठीक है। चलिए, सो let's begin. अब देखिए प्रॉब्लम क्या दिया है कि Akash and Vishal are quite fond of travelling, ठीक है। आकाश और विशाल दो अपने दोस्त दोस्त हैं बेहतरीन, और दोनों को जो ट्रैवलिंग है वो बड़ी पसंद है, है ना, बहुत ज़्यादा ट्रैवल करते हैं दोनों जन। They mostly travel by railways, तो भाई रेलवे से ज़्यादा ट्रैवल करने में मज़ा आता है, और हमने भी देखा है ना, बड़ा मज़ा आता है रेलवे से ट्रैवल करने में, है ना। बड़ा बेहतरीन अपना स्लीपर में या जनरल में भी चढ़ जाते हैं कभी कभी, तो अपन तो जवान लोग हैं, बढ़िया आराम से चढ़ के मस्त मौला मज़े करते हुए जाते हैं रास्ते भर। तो उसी टाइप से रेलवे से ये दो बंदे भी हैं, इनको भी ट्रैवल करने में बड़ा मज़ा आता है। They were travelling in a train, तो एक दिन क्या हुआ ना, वो लोग एक ट्रैवल कर रहे थे ट्रेन के अंदर, ठीक है, ट्रैवल कर रहे थे ट्रेन के अंदर, और क्या होता है, and they got interested in the seating arrangement of the compartment. और अब देखिए ट्रेन में बैठे बैठे कोई काम तो होता नहीं है, है ना। हम क्या देखते हैं कि कोई हमसे बात करने लगे, है ना, या फिर कोई पॉलिटिक्स की बातें छिड़ जाए, है ना, तो बस बकर बकर अपन देते रहें ताकि अपना समय कट जाए और अपन अपने मंजिल तक पहुंच जाएं। तो इसी टाइप से ये दोनों बैठे हुए थे और इनको एक चीज़ में बड़ा इंटरेस्ट लगा कि भाई उस उस जिस बोगी में ये बैठे थे, जिस कंपार्टमेंट में ये बैठे थे, उसमें लोग किस तरीके से बैठे हुए हैं, उनका सीटिंग अरेंजमेंट क्या है, ठीक है, मतलब जो बोगी की डिज़ाइन है वो किस टाइप से है। The compartment looked like something इस टाइप से, इस टाइप से जो है कंपार्टमेंट दिख रहा था। अब वो बोलेंगे सर हमें तो कुछ दिख ही नहीं रहा इसमें, थोड़ा सा बड़ा कर देते हैं आपके लिए, चलिए तो देखते हैं हम यहाँ पर, ये देखिए कुछ इस टाइप से ये जो है कंपार्टमेंट है, ठीक है भाई। देखिए ये सीट नंबर वन है, टू है, थ्री, फोर, फाइव, सिक्स। अभी देखिए देख के तो आपको इतना कुछ समझ में नहीं आ रहा होगा इसमें, लेकिन बस हमें डिज़ाइन दे दी कि इस टाइप से जो है कंपार्टमेंट है, ठीक है। Then हम बात करते हैं आगे क्या बोल रहा है। So they got interested to know the seat number facing them and seat type facing them. The seats are denoted as follows. तो उनको बड़ा इंटरेस्ट आया और उन्होंने दो चीज़ें नोट करना शुरू करी। एक तो वो कि जिस सीट नंबर पे वो बैठे हुए हैं उसके जस्ट सामने कौन सी सीट नंबर है। आपने देखा होगा ना ये चीज़ तो आपने, जैसे हमारी नॉर्मल ट्रेन के टाइप का कंपार्टमेंट तो नहीं है ये, लेकिन जब नॉर्मल ट्रेन्स में भी हम बैठते हैं तो इन जनरल जैसे जो हमारी बर्थ होती है, जो तीन तीन वाली बर्थ होती है, है ना, एक बोगी के अंदर बेसिकली एक साइड लोअर साइड अपर होती है, उसको छोड़ दें अगर, तो जो मेनली जो छः बर्थ होती है उसमें एक के सामने एक के सामने एक बर्थ होती है कि नहीं होती है।
उसी टाइप से ही उन्होंने देखा कि उनके सामने कौन बैठा हुआ है, तो कोई लड़की देख रहा था कि लड़की तो नहीं बैठी हुई है, है ना, ये विशाल बड़ा हरामी किस्म के इंसान है, लड़की को देख रहा था सामने कि सामने लड़की बैठी हुई तो उसका सीट नंबर क्या है, है ना, मोबाइल नंबर तो नहीं हासिल कर पा रहा, सीट नंबर देखना है इसको। लेकिन तो भैया सीट नंबर देख रहा है वो, मतलब वो क्या देख रहा है कि जो उसके सामने है उसका सीट नंबर क्या है, और साथ ही साथ वो ये भी देख रहा है कि जिस सीट पर वो है वो कौन सी सीट है, है ना। मतलब वो ये भी देख रहा है कि जैसे वो बैठा हुआ है सबसे ऊपर अपर बर्थ पे बैठा हुआ है, तो वो देख रहा है कि अपर बर्थ पे वो बैठा हुआ है तो उसके सामने कौन से सीट नंबर है। तो यहाँ पे वो दो तीन चीज़ें यहाँ पे वो देखना चाह रहा है। विंडो सीट को डिनोट करेंगे डब्ल्यू एस से, मिडिल बर्थ या मिडिल सीट को डिनोट करेंगे एम एस से, और एजल सीट इसका मतलब है अपर बर्थ, कुल मिला के ज़्यादा बकर करने की जरूरत नहीं है, मतलब अपर बर्थ इसको हम डिनोट करेंगे ए एस से, ठीक है। You will be given a seat number, हमको एक सीट नंबर दिया होगा। Find out the seat number facing you and the seat type, that is W S, M S और ए एस, ठीक है। अब देखिए हमें क्या पता करना पड़ेगा, जैसे हमें एक सीट नंबर दिया दे दिया जाएगा, जैसे कि एक एग्जाम्पल के तौर पे इस डायग्राम में आपको दिखाता हूं मैं कि मुझे एक सीट नंबर दे दिया गया दे दिया गया। Let's say यहाँ पे हम देख पा रहे हैं, यहाँ पे ये जो देखिए ये जो लेट से ये ये टू समझ लेते हैं, ठीक है, ये टू दिया हुआ है यहाँ पे, ठीक है ना, टू दिख रहा होगा आपको यहाँ पे। तो टू जो है ये कौन सी बर्थ है, देखिए अब विंडो विंडो सीट कहाँ दिख रही है आपको, देखिए वन ये विंडो सीट है, क्योंकि देखिए ये ये जो बोगी आप खुद सोचिए यहाँ पे ये वन पे विंडो होगी, टू यहाँ पे मिडिल बर्थ होगी, थ्री अपर होगी, then इसके बाद फोर जो है ये अपर बर्थ होगी, फाइव जो है मिडिल सीट होगी और सिक्स फिर से विंडो सीट होगी, है ना। तो लेट से वो टू नंबर पे बैठा हुआ है तो वो क्या देख रहा होगा, वो पहले तो ये देख रहा है कि उसके सामने सीट नंबर कौन सा है। तो आप देख पा रहे हैं टू के सामने सीट नंबर कौन सा आ रहा है, टू के सामने सीट नंबर कौन सा आ रहा है, इलेवन। तो हमको ये बताना है कि कोई सीट नंबर हमें दे दिया, जैसे कि हमें दे दिया टू, तो हमें आउटपुट में बताना पड़ेगा कि उसके सामने का सीट नंबर क्या है, सामने का सीट नंबर है क्या बाय the way eleven, और सीट टाइप क्या है, मतलब सामने वाली कौन सी सीट है। ऑब्वियसली जो टाइप की सीट ये होगी उसी टाइप की सीट वो भी होगी। क्यों? क्योंकि अगर मैं मिडिल बर्थ पे बैठा हूँ तो मेरे सामने वाली लड़की भी मिडिल बर्थ पे ही बैठी होगी, क्योंकि वो मेरे सामने है तो मिडिल बर्थ पे ही होगी। तो आमने सामने वाले लोग जो है हमेशा सेम बर्थ पे होंगे, ये एक यहाँ पे फैक्ट ध्यान रखिए, है ना। जैसे आप सोचिए कि आप अपर बर्थ पे बैठे हुए हो और आपके जस्ट सामने एक लड़की बैठी हुई है, आप लोगों सर जीवन में ऐसा नहीं हुआ, ऐसा हो जाता किसी दिन तो आज हम सिंगल नहीं होते, लेकिन फिर भी मान लेते हैं चलिए, है ना, कि इस टाइप से आपके सामने एक लड़की बैठी हुई है, तो आप सोचिए अगर आप अपर बर्थ पे बैठे हुए तो उसकी बर्थ भी कौन सी हुई, अपर ही हुई ना। तो कुल मिला के हमें ये बताना है यहाँ पर, ठीक है। मैं इस प्रॉब्लम का डिस्क्रिप्शन आपको अभी पूरा कमेंट बॉक्स कमेंट बोल रहा हूँ, डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो लिंक पे आप ये पूरा पढ़ सकते हैं, ठीक है, अच्छे से पहले आप पढ़ सकते हैं, मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ फिर भी, ठीक है। तो अब इस टाइप से हमें फाइंड करना है। तो देखिए इनपुट किस तरीके से मांग रहा है। First line of input will consist of a single integer t denoting the number of test cases. पहली लाइन जो होगी उसमें हमें एक इनपुट लेना है टी, और टी क्या है मेरे पास, टेस्ट केसेस है। अब टेस्ट केसेस क्या होते हैं, what are test cases? भाई टेस्ट केसेस का मतलब ये होता है, जैसे एक एग्जाम्पल के तौर पे आपको बताऊं मैं, मैंने बोला कि आप आप जब अपनी क्लास टेंथ या ट्वेल्थ में हुआ करते होगे, आपकी कॉपी चेक करने बाहर जाती होगी, ठीक है। जैसे आप लेट से टेंथ का बोर्ड एग्जाम दिया होगा या ट्वेल्थ का बोर्ड एग्जाम दिया होगा, तो आप अपनी कॉपी चेक करने, आप आप तो नहीं, मतलब जहाँ से भी आपकी कॉपी जाती होगी चेक होने के लिए, तो वो कहीं पर भेज देते होंगे। तो सबसे पहले आपकी कॉपी एक बार चेक होती है, ठीक है। अब एक बार चेक हो गई, उसके बाद उनको पता चला चलो ठीक है सही लग रही है, तो ऐसा तो नहीं कि एक बार चेक हो गई वही के वही नंबर चढ़ा दिए। फिर दूसरी बार चेक होती है, है ना, फिर तीसरी बार चेक होती है। तो ऐसे कई बार टेस्ट केसेस से गुजरना पड़ता है आपकी कॉपी को कि आपकी कॉपी सही भी है या नहीं, या आपकी आपकी कॉपी को कहीं ज़्यादा कम मार्क्स तो नहीं मिल गए। ऐसा तो नहीं कि आपकी कॉपी जो है वो थोड़ी थोड़ी सही हो और बाकी एक एक इनपुट पे तो सही जा रही हो और बाकी इनपुट पे गलत जा रही हो। सिमिलरली यहाँ पे ये लोग क्या करते हैं, हैकर अर्थ वाले या कोई भी Competitive Programming प्लेटफॉर्म वाले, वो चाहते हैं कि ऐसा ना हो ऐसा ना हो कि उन्होंने बोला कि ये इनपुट चाहिए तो वो आउटपुट आना चाहिए, तो बच्चे ने एक ऐसा प्रोग्राम बना दिया जिसमें उस इनपुट का जो करस्पॉन्डिंग आउटपुट आना चाहिए था वो आ जाए। जैसे कि उन्होंने यहाँ पे बोला है कि भाई यूज़र ये डाले टू, एटीन और फोर्टी तो आउटपुट ये आ जाए। तो अब हम एक ऐसा प्रोग्राम लिख दे रहे हैं यहाँ पर कि अगर टू, एटीन और फोर्टी डाले तो ये आउटपुट आ जाए और बिल्कुल आंसर सही आएगा। लेकिन ये तो एक ही टेस्ट केस पास हुआ ना हमारा। भाई ये प्रॉब्लम क्या थी, प्रॉब्लम की पे तो हमने कोई कोड बनाया ही नहीं, समझ रहे हो ना। तो ऐसी बेवकूफ़ियों को हटाने के लिए I hope आप समझ पा रहे हो कि मैक्सिमम इनपुट्स दे सकें जो प्लेटफॉर्म वाले, वो मैक्सिमम इनपुट्स दे सकें, बहुत बार आपका प्रोग्राम चेक कर सकें, इसलिए वो टेस्ट केसेस मांगते हैं, है ना। तो पहली लाइन में वो बताएंगे कि कितनी बार वो प्रोग्राम चेक करेंगे और उसको स्टोर कर देंगे कि एक वेरिएबल टी में, ठीक है, उसको स्टोर कर देंगे एक वेरिएबल टी में, मतलब उतनी बार मेरा प्रोग्राम रन होना चाहिए, ठीक है। मेरा प्रोग्राम इस तरीके से बनना चाहिए कि यूजर ने जो भी टी की वैल्यू दी हुई है उस हिसाब से मेरा प्रोग्राम उतनी बार रन करे। Then each each test case consist of a single integer n denoting seat number, और हर बार हर टेस्ट केस के लिए मुझे एक सीट नंबर दिया जाएगा एन, ठीक है। तो एन मेरा क्या रहेगा, सीट नंबर। और आउटपुट किस टाइप से चाहिए, for each test case print the facing seat number. सबसे पहले तो हमें ये प्रिंट करना है कि उसके सामने सीट नंबर कौन सा है, एंड the seat type, और उसके सामने की सीट टाइप कौन सी है, separated by a single space in a new line, है ना भाई। देखिए भाई देखिए क्या कैसे देना है मुझे आउटपुट, ये देखिए आउटपुट यहाँ पे दिया हुआ है। अगर देखिए टू टू क्या होगा बताइए इनपुट में, सबसे पहले टू दिया गया, मतलब प्रोग्राम कितनी बार चला के देखा जाएगा, दो बार। ये टेस्ट केसेस हो गए। पहला पहली बार में दिया गया एटीन, तो एटीन के करस्पॉन्डिंग जो आउटपुट आया वो आया नाइनटीन डब्ल्यू एस, मतलब एटीन के सामने वाली सीट है नाइनटीन और वो है विंडो साइड। देखिए चलिए ऊपर चेक कर लेते हैं, इस डायग्राम में देखिए एटीन कहाँ दिख रहा है आपको, एटीन देखिए एटीन ये रहा एटीन यहाँ पे है ना, एटीन। सो एटीन के सामने आप देख पाएंगे कि यहाँ पर लिखा हुआ है नाइनटीन, तो एटीन के सामने नाइनटीन है और बिल्कुल हम देख सकते हैं कि यहाँ पर ये विंडो सीट है, ठीक है। तो I hope आपने देख लिया है। अब देखिए सेकंड यहाँ पे जो इनपुट दिया हुआ है वो दिया हुआ है फोर्टी, तो फोर्टी के सामने वाली जो सीट है वो है फोर्टी फाइव और वो है ए एस मतलब अपर बर्थ। तो फोर्टी पे लेके चलता हूँ आपको मैं, तो यहाँ पे आप देखिए फोर्टी कहाँ लिखा हुआ है, वेयर is forty, ये रहा फोर्टी, देखिए फोर्टी, ये रहा फोर्टी आपका, हाँ देखिए फोर्टी के सामने है फोर्टी फाइव और बिल्कुल ये अपर बर्थ है क्योंकि हम जानते हैं ये पूरी लाइन विंडो की है पहली वाली, या ये भी विंडो की है, ये रही आपकी मिडिल बर्थ, ये भी है आपकी मिडिल बर्थ सारी, ठीक है, और ये है आपकी अपर बर्थ। तो फोर्टी और फोर्टी फाइव अपर बर्थ है डेफिनेटली। तो इस टाइप से हमें आउटपुट प्रोड्यूस करना है, ठीक है। देखा आपने इनपुट और आउटपुट किस टाइप से है। अब कंस्ट्रेंट्स क्या है कि टेस्ट केसेस कितने दे सकता है वो, एक से लेके एक लाख तक, टेन की पावर फाइव मतलब एक लाख टेस्ट केसेस, मतलब एक लाख बार भी प्रोग्राम चला के देख सकता है हमारा। और एन मतलब क्या है, सीट नंबर, सीट नंबर एक से लेके एक सौ आठ के बीच में ही होगा, ठीक है। तो ये रही हमारे साथ प्रॉब्लम। यहाँ पे दे दिया टाइम लिमिट जो है one point zero seconds for each input file, ये मेमोरी इतनी खर्च हो सकती है ज़्यादा से ज़्यादा। मतलब इसका क्या मतलब होता है, इसका मतलब ये होता है सिंपल सिंपल कि भाई इससे ज़्यादा टाइम अगर प्रोग्राम हमारा लेगा तो फिर वहाँ पे टाइम लिमिट एक्सीड आएगा, इससे ज़्यादा मेमोरी हमारी प्रोग्राम नहीं लेनी चाहिए। मतलब हमें ऐसा नहीं कि हमने प्रोग्राम लिख दिया तो कैसे भी लिख दिया, थोड़ा अच्छा प्रोग्राम लिखना है। Marks are awarded when all the test cases pass, ठीक है। तो जब सारे टेस्ट केसेस पास हो जाएंगे तभी हमें मार्क्स मिलेंगे। तो ये है हमारी कोडिंग स्क्रीन। ये तो मैंने पूरा कोड ही लिख दिया है यहाँ पर, ये कोड हटा देता हूँ, नहीं तो आप पहले ही देख लें, ठीक है। तो कोड तो मैं पहले ही लिख चुका हूँ। तो I hope कि आपको ये प्रॉब्लम समझ में आ गई है। अब आप लोगों का ये काम है, इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मैं इस प्रोग्राम इस प्रॉब्लम की लिंक भेज रहा हूँ, आप इस प्रॉब्लम को ठीक से पढ़िए, ये डायग्राम को ठीक से एनालाइज करिए। नेक्स्ट क्लास में मैं इसके सोल्यूशन के साथ आपके सामने आऊँगा, जहां पर मैं आपको बताऊंगा कि ये प्रॉब्लम में किस तरीके से हम इसका आउटपुट निकालेंगे। बट बिफोर that एक काम जो हंड्रेड एंड टेन परसेंट सभी को कर लेना है, डिस्क्रिप्शन में लिंक के साथ इस प्रॉब्लम पे जाइए, इस कंपार्टमेंट को स्टडी करिए, यहाँ पर जो जो भी चीज़ें मैंने दी हुई हैं, ठीक है, जो आपको सिखाई हैं, जो बताई हैं, उनको देख लीजिए। अगर किसी चीज़ में कोई डाउट आता है तो पूछ लीजिए, उसके बाद ही नेक्स्ट वीडियो पर मूव करिए। I hope आपको ये वीडियो बहुत पसंद आई है, जहां पर मैंने आपको इस वीडियो का बेसिक क्या कहना चाह रहा है वो समझाया है। नेक्स्ट वीडियो के अंदर मैं इस प्रॉब्लम के सोल्यूशन के साथ आपके सामने आऊंगा, जहां पर मैं पहले आपको प्रॉब्लम का सोल्यूशन बताऊंगा, उसकी ट्रिक्स जो भी वो कहना चाह रहा है किस तरीके से हम उसको अप्रोच करेंगे। Then we will move on to its programming part. Okay, so take care of yourself, keep studying, God bless you all.